deepak chahar का करियर खाने आया 18 साल का ये घातक गेंदबाज एशिया कप में एक के बाद एक किए सात बल्लेबाजों के शिकार team india को आज यानी 12 दिसंबर को साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेलना है। इस मैच से पहले team india को deepak chahar के रूप में झटका लगा है। दरअसल पारिवारिक कारणों से deepak chahar इस दौरे पर नहीं आए हैं। बता दें कि इस तेज गेंदबाज के साथ एक ऐसी समस्या पहले भी हो चुकी है। इस वजह से वह कई बार बीच में ही टीम का साथ छोड़ चुके हैं। इस वजह से भारतीय टीम को कई बार दिक्कतों का सामना करना पड़ा है, लेकिन अब ये दिक्कत जल्द ही खत्म हो सकती है। इसका कारण है कि भारत को एक ऐसा गेंदबाज मिल गया है जिसका हालिया प्रदर्शन काफी अच्छा रहा है। इस गेंदबाज के प्रदर्शन के बाद माना जा रहा है कि वह जल्द ही team india में एंट्री कर सकते हैं। team india में deepak chahar के लिए खतरा बना ये खिलाड़ी दरअसल जिस खिलाड़ी को deepak chahar के लिए खतरा बताया जा रहा है वह कोई और नहीं बल्कि 18 साल के raj limbani हैं। आपको बता दें कि raj limbani भारत की Under-19 टीम का हिस्सा हैं, जो इस समय दुबई में Asia Cup 2023 खेल रही है। इस टूर्नामेंट में आज यानी 12 दिसंबर को भारत बनाम नेपाल के बीच मैच खेला गया। भारत ने यह मैच 10 विकेट से जीता। इस मैच को जिताने में raj limbani का बेहद अहम योगदान रहा। इस मैच में तेज गेंदबाज ने 7 विकेट लेकर अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया। मैच में भारत ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी का फैसला किया, जिसे raj limbani ने पूरी तरह से सही साबित कर दिया। उन्होंने महज एक सौ चालीस की इकोनॉमी से रन खर्च कर 7 नेपाली बल्लेबाजों को अपना शिकार बनाया। इस दौरान उन्होंने सिर्फ 13 रन खर्च करते हुए 7 विकेट लिए। भारतीय तेज गेंदबाज ने 9.1 ओवर फेंके, जिसमें 3 मेडन ओवर थे। 18 साल के इस गेंदबाज ने अपने पीईयू प्रदर्शन से सबका ध्यान खींचा। आपको बता दें कि अगर ये गेंदबाज ऐसा ही प्रदर्शन बरकरार रखता है तो जल्द ही सीनियर भारतीय टीम में एंट्री कर सकता है। हालांकि अगर ऐसा हुआ तो team india को कई गेंदबाजों का पत्ता कट सकता है। इनमें deepak chahar का नाम भी शामिल है। raj limbani की बदौलत भारत ने दर्ज की ऐतिहासिक जीत। raj limbani की वजह से नेपाल की टीम महज 22 ओवर में हार गई। इस दौरान उन्होंने सिर्फ 52 रन बनाए, 7 विकेट लेकर अहम योगदान दिया। इसके बाद लक्ष्य का पीछा करते हुए बिना कोई विकेट खोए महज 7.1 ओवर में जीत हासिल कर ली। भारत के लिए अर्शिन कुलकर्णी ने 30 गेंदों में 83 रन और आदर्श सिंह ने 13 गेंदों में 13 रन बनाए।